लेबनान का हिजबुल्ला समुज राइल खिली गले कीवे हड़ी बन गया है जिसे नेतनियाउन ना तो निगल पा रहे हैं और ना ही उगल पा रहे हैं हालात इस कदर बिगड रहे हैं कि हिजबुल्ला हमास से भी ज्यादा खतरनाक हो गया है लड़ाके हर दिन और हर घंटे इस्राइली एरस्पेस में गुस कर हवाई हमले कर रहे हैं इस से उत्री इस्राइल में जमकर तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है लड़ाके ड्रोन हमलों रोकेटों से उत्री इस्राइल के हर कोने को धेला रहे हैं फिलिस्तीनियों के समर्थन में हिजबुल्ला लगातार हमास का समर्थन कर रहा है इस गड़ी में लिबनान के इसलामी परतिरोध ने प्रमुक इस्राइली सेने टिकानों पर ड्रोन और रोकेट हमलों की सीरिस शुरू की इसके चलते कर सावया बैरेक में गोलान के 210 वे डिवीजन के 7 वे बक्तरवन ब्रिगेड का मुख्याले भी जत में आया हिजबुला के सैने मीडिया ने बताया की हमलों ने इस्राइली अधिकारियों और सैनिकों की चोकियों को टार्गेट कर निशाना बनाया इस दोरान लड़ाकों ने 26 हमलों को अंजान देकर दुश्मन खेमे को बड़ा नुकसान पहुँचाया है इससे इस्राइल और लेबनान के बीच का तनाव नए स्तर पर पहुँच गया है हिजबुला के द्रोन हमलों के लावा ग्रेड रोकेटों की बोचार की गई इस दोरान में टाट और शोमेरा बैरिकों के साथ साथ पास के इस्राइली असेमली पॉइंट पर भी भीशन हमला किया समू ने दावा किया कि ये हमला इस्राइली हमले और धायरा शायर में हत्या के जवाब में किया इस्लामिक रेसिस्टेंस ने अपने हमलों की जानकारी देते हुए एक बड़ी सीरिस जारी की है इसमें रामया साइट पर भारी तौप खाने की गोला बारी, मार्ज साइट पर रोकेट हमले और जल अल आलम साइट पर निगरानी अपकरणों को निशाना बनाया इसके अलावा हिजबुला ने गैटन में 146 में डिवीजन के मुख्याले पर ग्रेड रोकेटों से हमला किया इससे पहले हिजबुला ने नफा बैरेक में कमांड सेंटर, यार्डन बैरेक में आटरली रजिमेंट और बकतरबन ब्रिगेट मुख्याले पर भी बंबारी की हिजबुला ने पूरे दिन उतरी इसराइल पर करीब 115 रोकेट और कई ड्रोन दागे, इसमें कुछ प्रोजेक्टाइल को रोक दिया गया था, तो बाकी प्रोजेक्टाइल खाली मेदान में गिरे, जिससे कई जगे आग लगने की रिपोर्ट मिली, हिजबुला की और से ब बड़े तनाव किली तैयार हैं, हम दीरे दीरे बदलाव के दोर में हैं, आईडिएफ ने हिजबुला की और से रोकेट दागे जाने के बाद लेबनान के एक लोंचर पर हमला किया, लेबनान के अंदर इसराइली हमले बहुत कम हैं, आम तोर पर घातक हमलों के जवाब में होते हैं, दरसल लेबनान के जवुला के साथ पिछले कुछ समय से एक बड़े हमले की अशंका जताई जा रही है, बीते दिनों इसराइल ने हिजबुला के कई कमांडरों को ढेर कर इलाके में हलचल तेज की थी, हिजबुला लगा तर इसराइल को बड़े हमले की धमकिया दे रहा है, ऐसी ये शंकाओं के बीच इसराइल भी युद स्तर पर पूरी तैयारी कर रहा है, इरान समर्तित हिजबुला समु ने बताया कि कुछ हमले सोमवार देर रात लेबनान की पूरवी बेका घाटी में हिजबुला हातिया डीपो पर IDF के हमलों के जवाब में थे, इससे पहले सोमवार कोतरी इसराइल पर एक विसफोटक ड्रोन हमले में एक इसराइली सैने NCO मारा गया था, IDF ने सोमवार रात को टायर के पास दक्षनी लेबनान में एक ड्रोन हमला किया था, इसमें हुसेन सुलेमान नाम का एक हिजबुला ओपरेटिव धेर हुआ था, IDF ने सुलेमान को हिजबुला की रोकेट और मिसाल जुनिट के एक एहम सदस्य की रूप में दावा किया था, IDF ने दक्षनी लेबनान के मनसूरी और तैभे में हिजबुला रोकेट लॉंचरों की एक जोड़ी पर हमले किये थे, जिने इसराइल में लॉंच करने के लिए तैयार किया गया था, हिजबुला के बढ़ते हमलों पर इसराइली मीडिया ने उत्री बस्तियों में हुए बड़े नुकसान की जानकारी दी, इसराइली चैनल माकर ने कहा कि क्रियत शमोना पर चल रही बंबारी के बीच स्थानी अदिकारियों ने इसराइली बलो की और से जारी गाइडलेंस को मानने का आदेश दिया है, इसके तहट अगली सूचना तक बस्ती में रहने वाले लोगों को सेफ जोन के करीब रहने का निर्देश है आप